रावत पुरा थाने में पुलिसी अत्यचार से पेड़ेत ग्यान सिंग बगेल पर हुए अत्यचार पर इंसाफ दिलाने के लिए बगेल समाज हुआ लामबंद। लाहार शेत्र के अनुविवागी अधिकारी को राजा भाईया पाल प्रदेश प्रवक्ता पाल समाज के अगवाई में पाल समाज ने ग्यापन देखर आरक्षकों पर एफाईयार दर्श करने की मांगी इस रोश रैली में लोगों ने बढ़ चड़ कर भाग लिया और साथ ह बैठक में पीड़े तक ग्यान सिंग बगेल ने अपने साथ हुई पूलिस की आप भी थी अनुविवागी अधिकारी को सुनाई और कहा कि हमारे गाम में पड़ोसी के साथ हुए मामूली विवाग पर रावत पुरा ठाना प्रभारी कांठी राजपूत के कहने पर और स्डियोपी पी नवीन बंसल के नजदी की रावत पुरा ठाने में पदर सारक्षक महिनर प्रजापती आलोक राठोर गौरा पालिवाल के द्वारा बिना सोचे समझे जो अमानवे विहवार मेरे साथ किया गया है वो शमा योगे नहीं है पुलिस प्रशासन को याधिकार नहीं है कि वो अपनी गरीमा भूल कर वर्दी के नफशे में चूर होकर किसी भी भारतिये नांगरिक को दंडे दे ये कार हमारी देश की नयाय पालिका का है यदि योगते थाना प्रभारी लाहार एजडियोपी और रावत पुरा ठाने में पदस्त आरक्षित को यती कठो रामजान की बगेल इंसाफ के लिए गड़ गड़ाती रहीं लेकिन किसी नहीं सुनी इसे समुचे बगेल समाज में रोश्वयाब थे इसको लेकर बगेल समाज के लोगों ने रैली निकाल कर सामुही करूप से प्रसा पारत कर सुभा ग्यारा बजे मंगलवार को लाहार त सर्च करनी की मांग की और पीड़ेद ग्यान सिंग बगेल को स्वाइम के आत्म सुरक्षा के लिए शस्त्र लाइसेंस की मांग की तुदारन है यदि पुलिस प्रिशासन मदब्रदेश सरकार मदब्रदेश सरकार के ग्राय मंत्री डॉक्टर नरत्म मिस्रा ने रावत पुरा थाने में जिस तरीके से तीन पुलिस कर्मियों न मिलकर परियादी ग्यान सिंग बघेल को थाने के अंदर सी सीटी केमरे बंद करके बुरी तरीके से पृताड़ित करके उसकी पतनी रामजान की बघेल के समक्ष मारा है और वो पतनी गरगड़ाती रही पुलिस बालों की प्यर पकड़ती रही लें किसी ने नहीं सुनवाई करी है जिसका रोज समूचे हिंदुस्तान में है और जब तक कि हमारे फर्यादी पीड़त ग्यान सिंग बगेल को न्याय नहीं मिल जाता पूरे देश भर में बगेल समाज अंदोलन करेगी और जिला और तेसील इस्तर पर ग्यापन स्वापनी जा रही है